नमस्कार, मैं सुनीता katha manthan में आप सबका स्वागत करती हूँ। katha manthan में आज सुनिए malti joshi जी की कहानी बकुल फिर आना। दोस्तों, मेरा नया चैनल इंडियन यूट्यूबर सुनीता के किस्से कहानियाँ, उस पर मैं अपने नए व्लॉग्स और हॉन्टेड कहानी स्टोरीज़ जो हैं देती हूँ, अपलोड करती हूँ। अगर आप सुनना चाहते हैं और देखना चाहते हैं तो आप वहां जाकर उस चैनल पे देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में दे दूंगी। आप वहां जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you. अम्मा, बाहर कोई आया है, नकुल ने आकर सूचना दी तो उनका माथा सलवटों से भर गया। पता नहीं क्या होता जा रहा है उन्हें आजकल। खुद तो घर से निकलती नहीं, पर भूले भटके कोई मिलने भी आ जाता है तो उनका दिल डूबने लगता है। घूम फिरकर फिर वही बातें। साल भर से ऊपर हो गया, पर लोगों का मातम पुरसी का शौक अभी उतना ही ताज़ा है, जैसे कसम खा ली हो कि उन्हें कुछ भूलने नहीं देंगे। जा रही हो ना अम्मा, नकुल ने याद दिलाया। अरे जा तो रही हूँ, पर कौन है ये तो बताओ। अब खुद ही देख लो ना जाकर, मैंने तो पहचाना नहीं, नकुल ने बेजारी से कहा और पढ़ने बैठ गया। पढ़ाई के बीच में उठना पड़े तो वैसे ही उसका दिमाग गर्म हो जाता है, पर वे क्या करें? वे निमंत्रण देने जाती हैं क्या किसी को? नकुल ने पहचाना नहीं है तो जरूर लड़की वाले होंगे। आजकल हर दूसरे चौथे दिन राहुल के लिए रिश्ते वाले आ जाते हैं। उन्होंने अपनी साड़ी का मुआयना किया, उठकर सलवटें ठीक की और बालों पर हाथ फेरते हुए बाहर आ गई। देखा कुर्सी पर एक दुबली पतली सांवली सी सत्रह अठारह साल की लड़की बैठी हुई है और खिड़की से सड़क का नज़ारा देख रही है। उन्हें देखते ही वह उठ खड़ी हुई और हाथ जोड़कर बोली, माँ जी मैं बकुल हूँ। एक तीर सा उनके कलेजे में चुभा और बिंधता ही चला गया। अनगिनत स्मृतियां बिच्छू से डंक मार गई। साल डेढ़ साल से वह यह नाम जुबान पर नहीं लाई थी, पर उससे क्या, अंतस में तो हथौड़े सा वह निरंतर बजता ही रहता था। क्या नाम बताया तुमने? उन्होंने कुछ संभलने के बाद पूछा। नाम तो कुछ भी हो सकता है माँ जी, पर आपके लिए मैं बकुल ही हूँ। लगा जैसे ततैया का एक झुंड उन पर टूट पड़ा हो। सांप की तरह फुफकार कर उठी वे। ओह, तो यह बात है। जानबूझकर बड़ी ठरसक के साथ उनके पास नई बहू को भेजा गया है। देख लो, तुमने तो कोई कसर नहीं उठा रखी ही थी, फिर भी हम दुल्हन ले ही आए। बकुल को उस करुण और अकाल मृत्यु पर दोनों लड़के क्रोध से पागल हो गए थे और मरने मारने पर उत-, उतर आए थे। बड़ी कोशिश, बड़ी मुश्किल से उन्होंने समझाया था कि इससे बकुल तो लौटेगी नहीं, कचहरी के चक्कर लगाते लगाते जिंदगी चौपट हो जाएगी, सो अलग।
लड़के उस समय मान तो गए, पर उन्होंने कसम खा ली थी कि अब किसी लड़की को वे उस घर में आने नहीं देंगे। इसलिए बिरादरी में हर कहीं वे अशोक का और उसके माता पिता का बखान कर चुके थे। जहाँ कहीं भी बात चलती, भड़क पड़ते दोनों, दोस्तों की टोली लेकर पहुंच जाते, समझा बुझाकर या धौंस डपट से रिश्ता तोड़वाकर ही मानते। पर हिंदुस्तान में लड़कियों की कमी नहीं। वे लोग भी कम चालाक नहीं थे। ऐसे चुपके से ब्याह कर आए कि किसी को कानों कान खबर भी ना हुई। अखबार में दोनों की फोटो निकली तब जाकर पता चला। सामने खड़ी लड़की को देखा और उन्हें फूल सी बकुल का आग में झुलसा विकृत चेहरा याद आ गया। मन जैसे सुलग उठा। इच्छा तो हुई नकुल से कहीं से धक्के मारकर निकाल दे, पर मुंह में जहर डूबे स्वर में वह इतना ही कह पाई, तो तुम हो वह, क्या सोचकर शादी की है उस राक्षस से? माँ जी, हिंदुस्तान में लड़कियां शादी करती कहाँ हैं, वह तो हो ही जाती हैं। उन्होंने चौंक कर देखा। लड़की का चेहरा हंसमुख था, पर आंखें गहरी झील सी उदास। अब उन्हें यह भी भान हुआ कि लड़की अब तक खड़ी है। बैठो, उन्होंने कहा और खुद भी एक कुर्सी पर बैठ गई। फिर एक लंबा मौन दोनों के बीच खिंच गया। तब उन्हें पता लगा कि बात अगर कुछ करनी है तो पहले उन्हीं को करनी होगी। लड़की तो बिल्कुल जरा सी है, शायद बकुल से भी छोटी। घर कहाँ है तुम्हारा? मिर्जापुर। तभी उतना दूर, इसकी काली करतूत के चर्चे तो पहुंचे नहीं होंगे, यहाँ तो कोई बात भी नहीं पूछता। यह बात नहीं है माँ जी, बदनामी तो जंगल की आग की तरह बड़ी जल्दी दूर तक फैलती है। फिर फिर क्या, उसी बदनामी के कारण तो शादी संभव हो सकी। मतलब? मतलब यह है कि सस्ते में सौदा पट गया। उन लोगों ने कोई मांग नहीं रखी, शादी में ज्यादा तामझाम भी नहीं किया, ना गाजे ना बाजे ना भीड़ ना भड़क्का ना दान ना दहेज, तुरंत फुरत सब काम निपट गया। यूं जानबूझकर कोई मक्खी निगलता है? वे अवाक थी। हम लोग चार बहनें हैं माँ जी, लड़की ने शांत स्वर में कहा। दोनों बड़ी बहनों को पार लगाते लगाते पिताजी का दिवाला पिट गया। नौकर पेशा आदमी है बेचारे, जायदाद के नाम पर एक घर है जिसमें हम लोग रहते हैं। छोटी दीदी की शादी में वह भी रेहन रखना पड़ा। ऐसे में अगर एक लड़की सस्ते में निपट जाती है तो बुराई क्या है? वे सिर से पांव तक सिहर उठी। दस तोला सोना और पंद्रह हजार नगद देने के बाद भी उनकी लड़की को नहीं बख्शा गया और इस दुबली पतली नाजुक सी लड़की को खाली हाथ भेज दिया माँ बाप ने इस पराए परदेश में। उस पर जो बीतेगा उसको तो कोई देखने सुनने वाला भी नहीं। क्या सोचने लगी आप? बेटे, तुम्हारे माँ बाप ने अच्छा नहीं किया, तुम इन लोगों को अभी जानती नहीं हो। जानकर ही क्या हो जाएगा माँ जी, जो भाग्य में लिखा होगा वही तो होगा। दान दहेज सुरक्षा की गारंटी तो नहीं दे सकते। ठीक ही तो कह रही है लड़की, दान दहेज सुरक्षा की गारंटी कहाँ दे पाते हैं। पता नहीं उन्हें क्या सूझी, उठी और बीच का दरवाजा बंद कर दिया और फिर जैसे सफाई देते हुए बोली, मैं तो बूढ़ी हूँ सो जब्त कर गई, पर बच्चे तुम्हें सहन नहीं कर पाएंगे। मुझे मालूम है, मैं तो दरअसल राखी के दिन ही आने वाली थी। सोचा मेरे रहते भाइयों की कलाई सूनी नहीं रहनी चाहिए, पर हिम्मत नहीं पड़ी। सोचा पहले माँ से मिलूंगी, माँ अपना लेगी तो भैया लोग अपने आप माफ़ कर देंगे।
नहीं नहीं, माफ़ी किस बात की, तुम्हारा कोई कसूर थोड़ी है। यही तो मैं कहती हूँ, मेरा कसूर थोड़ी है, मुझसे क्यों नाराज रहेंगे आप लोग। उसके भोलेपन पर निहाल हो गई वे। धीरे से पूछा, यहाँ कैसे आई? घर पर बताया था? मम्मी पापा तो इन दिनों हरिद्वार गए हैं, दोपहर को तो घर पर कोई रहता नहीं। मेहरी के साथ को साथ लिया और चली आई। उसके अंदर आने की हिम्मत नहीं पड़ी, दूर से घर दिखाकर चली गई। तुम्हें डर नहीं लगा? डर कैसा? अपनी माँ के पास आने में डर कैसा? नाराज ही तो होती हैं आप, उससे क्या फर्क पड़ता है? माँ की गालियां तो लगती थोड़ी ही है। गदगद हो आई वे, मुग्ध भाव से उसे देखती रही। घड़ी ने टन टन कर चार बजाए और वह उठ खड़ी हुई। चलूंगी माँ जी, अब दफ्तर से लौटे तो इससे पहले घर पहुंच रहे हैं। अशोक से छिपकर आई हो? हाँ, आई तो छिपकर थी, पर अब बता दूंगी। यही मैं कहने वाली थी, मेहरी कुछ उल्टा सीधा कही इससे पहले खुद ही बता देना। एकाएक वे इस भोली सी लड़की के लिए चिंतित हो उठी। एक मिनट रुकना, उन्होंने कहा और दरवाजे धीरे से ठेलकर भीतर आ गई। नकुल ने सिर उठाकर देखा, कौन आया है अम्मा, बड़ी घुट घुट कर बातें हो रही हैं। मन हुआ कि बता दे, पर जब्त कर गई। इन लड़कों का कोई भरोसा थोड़ी ही है, जरा से में उबल पड़ते हैं। बेचारी जरा सी लड़की। यह तो गनीमत हुई कि राहुल घर पर नहीं है, वह तो नकुल जैसा सीधा सादा भी नहीं, फौरन भांप लेता। उस दिन पेपर में फोटो निकली थी, उसने संभाल कर रखी हुई है। कह रहा था किसी दिन रास्ते में नजर आ जाए दोनों तो तेजाब डाल दूंगा मुंह पर। उसके दफ्तर से लौटने से पहले ही ये जा रही है, अच्छा ही है। वे बाहर आई तो लड़की ने पूछा, यह क्या है माँ जी? कुछ नहीं बेटे, थोड़ा सा शगुन है, पहली बार घर आई हो, मुझे माँ कहकर पुकारा है, खाली हाथ कैसे जाने दूँ? ना माँ जी, आज नहीं, आज तो सिर्फ आपका आशीर्वाद लूंगी। जिस दिन भैया लोगों को अपने हाथ से टीका करूंगी उस दिन जो भी देंगी ले लूंगी, पर आज माफ़ करो। और वह एकदम पलट कर चल दी। वे घिसट कर दरवाजे तक आई, तब तक वह सीढ़ियां उतर चुकी थी। वहीं खड़े होकर उसने आवाज़ उन्होंने आवाज़ दी, फिर आना। वह पलटी और हंस दी। उसकी आंखों की कोर गिली थी, पर वह हंस रही थी। हे ईश्वर, यह सदा इसी तरह हंसती रहे, उन्होंने ठाकुर जी के सामने हाथ जोड़कर कहा। पर उनका जिद्दी मन वही देहरी पर खड़ा पुकार रहा था, बकुल फिर आना, बकुल फिर आना।